Hello dear students, once again welcome in the online class of subject Basic Chemistry. I am Professor Swati Ingale from Department of Chemistry, NIT Polytechnic, NAGPUR. हमने स्टार्ट किया है यूनिट नंबर थ्री जिसका नाम है Nonmetallic engineering Material, और आज से हम इसका लास्ट टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है Polymer। अब सबसे पहले हम ये यूनिट स्टार्ट करने से पहले देखते हैं इसका course outcome. Use of relevant engineering material in industry. अलग-अलग इंजीनियरिंग मटेरियल को हम इंडस्ट्री में कैसे यूज़ कर सकते हैं उसके बारे में आपको जानकारी मिलेगी। Learning outcome, student will be able to understand the polymerization process. Polymerization process क्या होता है, कैसे Polymer बनता है, उसके बारे में आपको ये वीडियो देखने के बाद जानकारी मिलने वाली है। आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम प्रीवियस टॉपिक का एक क्विक रिवीजन जो है वो कर लेते हैं। तो लास्ट वीडियो में हमने ल्यूब्रिकेंट के बारे में पढ़ा, उसकी डेफिनेशन, उसके बाद हमने उसके कुछ केमिकल प्रॉपर्टीज़ भी पढ़े और साथ में ही हमने ल्यूब्रिकेंट्स के फंक्शंस भी पढ़े। देन तो सबसे पहले समझते हैं कि Polymer किसे कहा जाता है। Polymer, तो पॉली वर्ड का मीनिंग ये होता है बहुत सारा। पॉली का मीनिंग क्या होता है, बहुत सारा, ठीक है। तो इसी के आधार पर हम इसके डेफिनेशन समझते हैं। The large number of monomers joined together to form a chain is called as polymer. बहुत सारे मोनोमर जब एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं और एक चेन बनाते हैं तो उसे कहा जाता है Polymer। तो अब ये समझना ज़रूरी है कि what is mean by monomer. तो ये हम इस डायग्राम के माध्यम से समझ सकते हैं। जैसे कि ये एक मोती है, इस एक मोती को हम बोलते हैं मोनोमर, और ऐसे बहुत सारे मोती एक दूसरे के साथ जोड़ के हमने एक माला बना दी, तो ये जो कुछ भी माला यहाँ पे बनेगी उसे कहा जाएगा Polymer। आई होप कि आपको मोनोमर और Polymer दोनों कंसेप्ट समझ में आए हैं। तो सिंगल यूनिट जब प्रेजेंट होता है तो that is called as monomer, और ऐसे बहुत सारे मोनर, मोनोमर एक दूसरे के साथ ज्वाइन करके जब चेन बनाते हैं तो that is called as Polymer। तो Polymer का एकदम बेस्ट एग्जाम्पल जो है वो प्लास्टिक है, है ना। प्लास्टिक की चीज़ें हम हमारे डे टू डे लाइफ में बहुत यूज़ करते हैं, बहुत सारी देखते भी हैं, है ना। तो this plastic is a organic polymer of high molecular weight, जिसका मॉलिकुलर वेट बहुत बहुत ज़्यादा होता है। तो अब हम ये समझते हैं कि ये मोनोमर से ये Polymer कैसे बनता है। तो जिस केमिकल रिएक्शन से मोनोमर से Polymer बनता है उस केमिकल रिएक्शन को कहा जाता है पॉलीमराइजेशन। तो अब हम पॉलीमराइजेशन प्रोसेस के बारे में समझेंगे। The reaction in which large number of monomers join together to form polymer is called as polymerization. ऐसा प्रोसेस जिसमें बहुत सारे मोनोमर एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं और Polymer बनाते हैं, उस प्रोसेस को कहा जाता है पॉलीमराइजेशन। पॉलीमराइजेशन जो होते हैं वो ब्रॉडली दो टाइप के होते हैं। एक को कहा जाता है एडिशन पॉलीमराइजेशन और एक को कहा जाता है कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। तो पॉलीमराइजेशन के दो टाइप होते हैं, addition polymerization and condensation polymerization. अब वन बाय वन हम समझेंगे अलॉन्ग विद दी एग्जाम्पल्स। तो सबसे पहले आता है कौन सा पॉलीमराइजेशन, एडिशन पॉलीमराइजेशन। तो एडिशन पॉलीमराइजेशन मतलब क्या?
The polymerization in which large number of monomer join together to form a polymer without removal of simple byproduct is called as addition polymerization. ऐसा पॉलीमराइजेशन रिएक्शन जिसमें बहुत सारे मोनोमर आपस में जुड़ के पॉलीमर बनाते हैं और बनाते समय किसी भी सिंपल बाय प्रोडक्ट का फॉर्मेशन वहाँ पे नहीं होता। फॉर एग्जांपल मैंने एक्सप्लेन करने के लिए आपको यहाँ पे बताया है कि ए प्लस बी और दोनों मिलके सिर्फ क्या देंगे, ए बी, कोई भी तीसरा बाय प्रोडक्ट यहाँ पे नहीं बनेगा। तो ऐसे पॉलीमराइजेशन को कहा जाता है एडिशन पॉलीमराइजेशन। इसका सबसे पहला एग्जाम्पल है formation of polyethylene. Formation of polyethylene. तो पॉलीइथिलीन वर्ड को जब हम देखते हैं तो यहाँ पे पहला वर्ड है पॉली और दूसरा वर्ड है इथिलीन, तो इसके नाम में ही इसके मोनोमर का नाम छुपा हुआ है। तो पॉलीइथिलीन जो है it is the name of polymer, तो इसके मोनोमर का नाम क्या होगा, इथिलीन। जब बहुत सारे इथिलीन एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे और एक चेन बनाएंगे तो that chain is called as polyethylene. ये डायग्राम के माध्यम से आप समझ सकते हैं। इथिलीन का स्ट्रक्चर क्या होता है, सी डबल बॉन्ड सी और यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन और यहाँ पे एक हाइड्रोजन। ऐसा एक ही मोनोमर लेना है क्या हमको? नहीं, बहुत सारे मोनोमर लेने हैं, इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है एन। इसलिए हमने यहाँ पे क्या लिखा है, एन, मतलब N number of ethylene molecule हम लेंगे। उसका हमको कौन सा पॉलीमराइजेशन करना है, एडिशन पॉलीमराइजेशन। तो जैसे ही हम उसका एडिशन पॉलीमराइजेशन करेंगे सारे मोनोमर एक दूसरे के साथ जुड़ जाएंगे और एक चेन बनाएंगे। देखिए आप, सी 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 सी, फिर यहाँ पे सब हाइड्रोजन हाइड्रोजन आ गए हैं, है ना। तो ये इन्होंने एक क्या बना दी है, चेन बना दी है। और ये जब बनता है तो किसी भी तरह का बाय प्रोडक्ट यहाँ पे नहीं बना। तो ये चेन को ऐसे कंटिन्यूसली हम कितना भी दूर तक लिख सकते हैं। तो ऐसा अगर हमको नहीं लिखना है तो शॉर्ट फॉर्म में हम इस तरह से भी लिखेंगे, क्योंकि एक ही यूनिट बार बार रिपीट हो रहा है ना, और वो यूनिट क्या है, सी सी, यहाँ पे हाइड्रोजन हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, और इसको ब्रैकेट में डाल के हम यहाँ पे लिख देंगे एन। मतलब ये एन नंबर, ये जो, ये जो यूनिट है, ये जो पर्टिकुलर स्ट्रक्चर है, ये N, N number of times जो है वो इधर रिपीट हो रहा है, है ना। तो ये जो कुछ भी स्ट्रक्चर यहाँ पे बना है it is called as polyethylene. देखिए अच्छे से देखिए, what is the difference between ethylene and polyethylene. Ethylene जो है वो फ्री है, यहाँ पे, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, कार्बन और कार्बन के बीच में कौन सा बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, और यहाँ पे कोई भी बॉन्ड नहीं है, मतलब वो फ्री है बहुत सारे। लेकिन जब वो एक दूसरे के साथ पूरी तरह से जुड़ जाते हैं तो डबल बॉन्ड जो है वो सिंगल बॉन्ड बन जाता है, और एक बॉन्ड इधर एक्सटेंड हो गया, एक बॉन्ड इधर एक्सटेंड हो गया, और ये इथिलीन ऐसे ही दूसरे इथिलीन के साथ, तीसरे इथिलीन के साथ, चौथे इथिलीन के साथ जुड़ा हुआ है, जिसकी वजह से अब इसको कहा जाता है पॉलीइथिलीन। ठीक है।
जिसकी वजह से अब इसे कहा जाता है पॉलीइथिलीन। ओके, then ये तो हो गया पहला एग्जाम्पल पॉलीइथिलीन का, जो कौन से पॉलीमराइजेशन से बनता है, एडिशन पॉलीमराइजेशन। यहाँ पे कोई भी तरह का बाय प्रोडक्ट नहीं बना है। दूसरा एक एग्जाम्पल देखते हैं। दूसरा example formation of polytetrafluoroethylene. Polytetrafluoroethylene जिसे को कॉमन लैंग्वेज में कहा जाता है टेफ्लॉन। तो देखिए इसके नाम में ही इसके मोनोमर का नाम छुपा हुआ है। पॉलीटेट्राफ्लूरोइथिलीन ये Polymers का नाम है और इसके मोनोमर का नाम है टेट्राफ्लूरोइथिलीन। तो अब थोड़ा इसका स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं। तो देखिए इसका स्ट्रक्चर बिल्कुल इथिलीन के समान ही है, कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, बस चारों जगह पे हाइड्रोजन की जगह पे क्या आ गया है, फ्लोरीन एटम आ गया है, इसीलिए इसको कहा जाता है टेट्राफ्लूरोइथिलीन। टेट्राफ्लूरोइथिलीन। ऐसे टेट्राफ्लूरोइथिलीन के हमें कितने मॉलिक्यूल्स लेने हैं, एन नंबर। एन नंबर मतलब अनगिनत। तो इसमें एडिशन पॉलीमराइजेशन होगा, ये जो डबल बॉन्ड है ये ब्रेक हो जाएगा और ये इधर और इधर एक्सटेंड हो जाएगा, और ये जो कुछ भी टेट्राफ्लूरोइथिलीन का यूनिट है ये बार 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 रिपीट होगा, जिसे कहा जाएगा पॉलीटेट्राफ्लूरोइथिलीन। कॉमन लैंग्वेज में इसे कहा जाता है टेफ्लॉन। टेफ्लॉन आपने सुना भी होगा, आप एड वगैरह देखते हैं तो एड में बताते हैं कि हमारे पेंट जो है उसमें टेफ्लॉन कोटिंग है, है ना। या आप लोग जब नई बाइक वगैरह लेते हैं तो वो दुकान जो रिटेलर होता है वो आपको बोलता है कि इसके ऊपर टेफ्लॉन कोटिंग करा, करा लो। तो that Teflon is nothing but a polymer, that Teflon is a plastic material. Okay, then तीसरा एग्जाम्पल देख लेते हैं। तीसरा एग्जाम्पल है पॉलीस्टाइरीन। पॉलीस्टाइरीन इसका रेफरेंस जो है वो थर्माकोल बनाने की प्रोसेस में भी आया है। थर्माकोल बनाने के लिए जो केमिकल यूज़ होता है that is called as polystyrene. तो ये polystyrene is nothing but a pla-, plastic. तो ये पॉलीस्टाइरीन का स्ट्रक्चर इस तरह से होता है, सी डबल बॉन्ड सी, तीन जगह पे हाइड्रोजन है और एक जगह पे जो है एक बेंजीन रिंग होती है, इसे कहा जाता है स्टाइरीन। तो ये ऐसे स्टाइरीन के हमको एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स लेने हैं। तो स्टाइरीन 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 जब एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे तो ये यहाँ पे हमने ब्रैकेट बनाई है और यहाँ पे लिखा है एन और ये बन गया है हमारा पॉलीस्टाइरीन। यहाँ पे कोई भी बाय प्रोडक्ट नहीं बना है, इसलिए ये एडिशन पॉलीमराइजेशन का एग्जाम्पल है। Then the last example is the formation of polyvinyl chloride. Polyvinyl chloride, अब ये पूरा नाम जब मैं लूँगी तो शायद आपको आइडेंटिफाई नहीं होगा, लेकिन इसको शॉर्ट में पीवीसी भी कहते हैं। तो पीवीसी सम बोलने के बाद आप लोगों को कुछ लिंक लगी होगी, आपने देखा होगा कि पीवीसी के पाइप्स आते हैं जो इलेक्ट्रिक फिटिंग के लिए या पानी वगैरह के, हाँ, सप्लाई के लिए यूज़ किया जाता है। तो that PVC is nothing but polyvinyl chloride which is a plastic material which is a polymer. तो ये बनता कैसे है? तो ये बनता है विनिल क्लोराइड से। विनिल क्लोराइड का फॉर्मूला है सी डबल बॉन्ड सी, तीन जगह पे हाइड्रोजन है और एक जगह पे क्या होता है क्लोरीन, तभी इसी को कहा जाता है विनिल क्लोराइड। ऐसे विनिल क्लोराइड के एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जब एक दूसरे के साथ जुड़ते हैं तो इस तरह का स्ट्रक्चर बनता है, डबल बॉन्ड टूट जाता है और सी सिंगल बॉन्ड सी, एक बॉन्ड इधर एक्सटेंड हो गया, एक बॉन्ड इधर एक्सटेंड हो गया, और ये जो कुछ भी स्ट्रक्चर है ये बार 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 रिपीट होगा, जिसे कहा जाएगा पॉलीविनिल क्लोराइड। यहाँ पे भी कोई भी बाय प्रोडक्ट नहीं बनता, इसलिए ये जो है ये एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल है एडिशन पॉलीमराइजेशन का। ठीक है, अब इसके बाद हम पढ़ेंगे कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन। तो कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन मतलब क्या? The polymerization in which large number of monomers join together to form a polymer but with removal of simple byproduct is called as condensation polymerization. Definition जो है वो एडिशन पॉलीमराइजेशन जैसी ही है, बस अंतर क्या है कि जब एडिशन पॉलीमराइजेशन होता है तब मोनोमर जॉइन होके पॉलीमर बनाते हैं, कोई भी बाय प्रोडक्ट नहीं बनता। लेकिन जब कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होता है तो मोनोमर जॉइन होके पॉलीमर बनता है और साथ में सिंपल सिंपल बाय प्रोडक्ट्स भी बनते हैं। जैसे कि ए और बी आपस में मिलके ए बी भी बनाएँगे और साथ में कोई तो भी बाय प्रोडक्ट भी बनेगा, तो that is called as condensation polymerization. उसे क्या कहते हैं? Condensation polymerization. तो अब इसका भी एग्जाम्पल समझ लेते हैं। तो इसका बेस्ट एग्जाम्पल है नायलॉन 66। नायलॉन आपने सुना होगा, नायलॉन की रस्सी वगैरह यूज़ होती है, है ना। तो that nylon is nothing but a plastic, that is a polymer. तो ये नायलॉन 66 बनता कैसे है? <clears throat> तो नायलॉन 66 बनता है, इसमें दो तरह के मोनोमर यूज़ होते हैं। पहले मोनोमर को कहा जाता है एडिपिक एसिड, पहले मोनोमर को कहा जाता है एडिपिक एसिड और दूसरे मोनोमर को कहा जाता है हेक्सा डायअमीन, हेक्सा डायअमीन। ओके, तो ये जो कुछ भी एडिपिक एसिड है इसका स्ट्रक्चर इस तरह से होता है, C H two four times C O O H C O O H, इसे कहा जाता है एडिपिक एसिड। ये कुछ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का केमिकल रिएक्शन का पार्ट है, तो ये थोड़ा सा आपको केयरफुली समझना है। एडिपिक एसिड का स्ट्रक्चर है ये, ठीक है। और ये है हेक्सामेथिलीन डायअमी, डायअमीन, हेक्सामेथिलीन डायअमीन इसको शॉर्ट में हम बोल सकते हैं। तो ये सी एच टू हेक्सा का मतलब होता है सिक्स, तो सी एच टू कितने बार है सिक्स, और डायअमीन मतलब अमीन ग्रुप दो बार होना चाहिए, तो एक एन एच टू इधर है, एक एन एच टू इधर है, ठीक है। अब इनका क्या होता है कंडेंसेशन, और हमने कंडेंसेशन की डेफिनेशन में पढ़ा है कि यहाँ पे removal of simple by product होता है। तो ये जो पहला एडिपिक एसिड का मॉलिक्यूल है इसमें से ओ एच निकल जाएगा और ये एन एच टू में से एक हाइड्रोजन निकल जाएगा, तो यहाँ से ओ एच और यहाँ पे एक हाइड्रोजन, मतलब कौन सा मॉलिक्यूल रिमूव होगा, वाटर मॉलिक्यूल। कौन सा मॉलिक्यूल रिमूव होगा, वाटर मॉलिक्यूल, और हमें ये स्ट्रक्चर मिलेगा N H C double bond O C H two four times C double bond O N H C H two six times N H C double bond O, और इसे कहा जाता है नायलॉन 66। यहाँ से ओ एच निकल गया, यहाँ से एच निकल गया, तो यहाँ पे वैलेंसी खाली हो गई ना, तो वैलेंसी जैसे ही खाली हो गई तो ये वाला ऑक्सीजन जो है इस वाले, अ, ये वाला कार्बन जो है ये इस वाले नाइट्रोजन के साथ जुड़ जाएगा, है ना। कार्बन का अगर ये ओ एच निकल गया तो इसकी एक वैलेंसी खाली हो गई, और नाइट्रोजन का एक एच निकल गया तो इसकी भी एक वैलेंसी खाली हो गई।
तो खाली तो नहीं रह सकता क्योंकि अनस्टेबल हो जाएगा, है ना। तो इसीलिए यहाँ पे ये सी और एन एच एक दूसरे के साथ ज्वाइन होके कौन सा मॉलिक्यूल बन जाता है, nylon 66 with the removal of कौन सा बाय प्रोडक्ट, एच टू ओ। इसीलिए it is the example of condensation polymerization. और एक सिंपल सा एग्जाम्पल जो है वो देख लेते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है बैकेलाइट। बैकेलाइट भी आपने सुना होगा, ये प्लास्टिक मटेरियल होता है। जनरली जो कुकवेयर्स होते हैं उनके हैंडल बनाने के लिए, देन टीवी रेडियो के जो कैबिनेट्स होते हैं वो बनाने के लिए बैकेलाइट प्लास्टिक जो है वो यूज़ होता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हार्ड और ब्रिटल और मजबूत भी होता है। देन तो ये बैकेलाइट प्लास्टिक बनता किस चीज़ से है, तो ये बनाते समय हमें दो फिनॉल के मॉलिक्यूल चाहिए और एक फॉर्मल्डिहाइड का मॉलिक्यूल चाहिए। फिनॉल इस तरह से स्ट्रक्चर होता है, एक बेंजीन रिंग होती है जिसे एक ओ एच ग्रुप अटैच होता है। तो फिनॉल हमें दो चाहिए, तो एक फिनॉल हमने इधर से लिया, एक फिनॉल हमने इधर से लिया, ये बेंजीन रिंग हो गई और इसको ये ओ एच ग्रुप, तो ये हो गया फिनॉल। इसको किसके साथ जोड़ना है, फॉर्मल्डिहाइड। इसको किसके साथ जोड़ना है, फॉर्मल्डिहाइड। फॉर्मल्डिहाइड का स्ट्रक्चर होता है H C H double bond O. इधर से एक एच है, इधर से एच है, बीच में कार्बन है और यहाँ पे डबल बॉन्ड क्या होता है, ओ होता है, ठीक है। देन यहाँ पे भी वाटर मॉलिक्यूल जो है वो रिमूव होगा। यहाँ पे भी क्या रिमूव होगा, वाटर मॉलिक्यूल जो है हाँ वो रिमूव होता है। तो वो वाटर मॉलिक्यूल कहाँ से रिमूव होता है, तो ये जो बेंजीन रिंग है यहाँ पे, ये कॉर्नर पे, इसके हर कॉर्नर पे एक एक हाइड्रोजन एटम जो है वो होता है। दिखाया नहीं जाता, लिख के दिखाया नहीं जाता, लेकिन बेंजीन रिंग की जब भी हम बात करते हैं तो उसके हर कॉर्नर पे एक हाइड्रोजन एटम होता है। तो यहाँ से एक हाइड्रोजन एटम, इधर वाले फिनॉल के इस, अ, कॉर्नर से एक हाइड्रोजन एटम और ये ऑक्सीजन एटम, ऐसे तीनों वाटर मॉलिक्यूल बन के क्या हो जाएंगे, निकल जाएंगे। वाटर मॉलिक्यूल बन के क्या हो जाएंगे, निकल जाएंगे। ध्यान से समझेंगे, यहाँ से एक हाइड्रोजन एटम, यहाँ से एक हाइड्रोजन एटम और ये वाला ऑक्सीजन एटम जो है वो वाटर मॉलिक्यूल बन के निकल जाएंगे। तो यहाँ पे एक वैलेंसी खाली हो गई, यहाँ पे एक वैलेंसी खाली हो गई, तो वो किसके साथ जुड़ जाएगा, कार्बन के साथ जुड़ जाएगा। तो ये बेंजीन रिंग, ये बेंजीन रिंग और बीच में कौन आ जाता है, सी एच टू। और ये यूनिट जो है ये बार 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 रिपीट होगा और कौन सा प्लास्टिक बनेगा, बैकेलाइट। तो this Bakelite is form with the removal of simple by product H two O, इसीलिए it is the example of condensation polymerization. Then अब लास्ट टॉपिक <clears throat> आज के वीडियो का हम देखते हैं, that is the difference between addition polymerization and condensation polymerization. ध्यान से समझेंगे। The polymerization in which large number of monomers join together to form a polymer without removal of simple by product is called as addition polymerization. जिसमें कोई भी बाय प्रोडक्ट नहीं बनता, that is called as addition polymerization. और यहाँ पे लिखा हुआ है with removal of simple by product is called as कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन, जहाँ पे Polymers भी बनता है और साथ में कोई तो भी बाय प्रोडक्ट भी बनता है, तो that is called as condensation polymerization. Monomer must contain one और मोर डबल बॉन्ड। जब हम एडिशन पॉलीमराइजेशन की बात करते हैं तो जो भी मोनोमर है उसमें डबल बॉन्ड जो है वो होना ज़रूरी है। जैसे हमने इथिलीन में भी डबल बॉन्ड दे-, देखा, उसके बाद पॉलीटेट्राफ्लूरोइथिलीन में भी हमने डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड होते हुए देखा। लेकिन यहाँ पे मोनोमर जो है इसमें डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप जो है वो होने चाहिए। जैसे फिनॉल ग्रुप होना चाहिए, अल्डिहाइड ग्रुप होना चाहिए, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप होना चाहिए, जो एग्जांपल हमने अभी नायलॉन 66 और बैकेलाइट के देखे उसके जैसे। Then polymerization takes place in the presence of heat, light और कैटलिस्ट। एडिशन पॉलीमराइजेशन होने के लिए हीट, लाइट या कैटलिस्ट होना ज़रूरी होता है। लेकिन जब कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन होता है तो ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं होती, वो नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर कंडीशन पे भी हो सकता है। Then for addition polymerization initiator is required. कुछ तो भी केमिकल सब्सटेंस हमें ऐसा डालना पड़ेगा जिससे रिएक्शन स्टार्ट हो, उसे कहा जाता है इनिशिएटर। लेकिन कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में इनिशिएटर की ज़रूरत नहीं होती। Addition polymerization is a quick reaction, ये बहुत क्विक होता है, फास्ट होता है। कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन जो है ये एक स्लो रिएक्शन होता है, धीरे-धीरे होता है। Addition polymerization is a chain reaction. Addition polymerization जो है वो चेन रिएक्शन होता है, मतलब सारे मॉलिक्यूल एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक ऐसे चेन के जैसे जुड़ जुड़ते जाते हैं। लेकिन जब हम कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन की बात करते हैं तो वो वहाँ पे सिर्फ एक ही दिशा में वन डायमेंशनल चेन नहीं बनती, वो जो स्ट्रक्चर बनता है वो थ्री डायमेंशनल होता है, जिसे कहा जाता है इंटरमोलिकुलर रिएक्शन। मतलब किसी भी दिशा में वो मॉलिक्यूल जो है वो प्रोपोगेट हो सकता है। Then addition polymerization में हमने चार एग्जाम्पल देखे थे, जैसे पीवीसी मतलब पॉलीविनिल क्लोराइड, उसके बाद पॉलीइथिलीन हमने एग्जाम्पल देखा था जो इथिलीन से बनता है। Then Teflon, Teflon को हम बोलते हैं पॉली टेट्राफ्लूरोइथिलीन जो टेट्राफ्लूरोइथिलीन से बनता है, और पॉलीस्टाइरीन जो स्टायरीन से बनता है। और हमने कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन में दो एग्जाम्पल देखे, एक हमने देखा नायलॉन 66 जो एडिपिक एसिड और हेक्सामेथिलीन डाइअमीन से बनता है, और बैकेलाइट जो फिनॉल और फॉर्मल्डिहाइड के कॉम्बिनेशन से बनता है। तो ये हो गया है difference between addition polymerization and condensation polymerization. तो बच्चों अब देखते हैं कि हमने इस वीडियो से क्या सीखा। तो आपको एडिशन पॉलीमराइजेशन और उसके चार एग्जाम्पल समझ में आए हैं। कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन के लिए हमने दो एग्जाम्पल पढ़े हैं और साथ में ही हमने पढ़ा है difference between addition polymerization and condensation polymerization. Then program outcome, आपको आज के इस वीडियो से Polymers टॉपिक के बारे में बेसिक नॉलेज मिला है। साथ में ही ये चीज़ आपको हमेशा याद रखने वाले हैं आप कि बहुत सारे मोनोमर ज्वाइन होके क्या बनाते हैं, चेन बनाते हैं, तो that reaction is called as polymerization reaction. Then इसका असाइनमेंट क्या है, तो आपको एडिशन पॉलीमराइजेशन को एग्जाम्पल्स के साथ एक्सप्लेन करना है, उसके बाद आपको कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन को एग्जाम्पल देके एक्सप्लेन करना है और साथ में ही आपको एडिशन पॉलीमराइजेशन और कंडेंसेशन पॉलीमराइजेशन के बीच का डिफरेंस भी लिखना है। देन इसके बाद वाला जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं, very very important topic, that is classification of polymer. Polymer के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स जो है वो हम पढ़ेंगे। So dear students, don't worry, be happy, keep learning, happy learning. Thank you, thank you very much.